मेरा नाम है Amitra अब हम करेंगे NX में Drafting और Drafting करेंगे हम एक Assemblily की उसमें हम कई चीज़ शीखना जाते हैं जैसे सब्सक्राइब एक जब्रेश जब्रेश हम NX में कोई भी NX में या कि जी भी सौफ्टर में Assemblily लेकर आते हैं तो उसका bill of material कैसे बनाना है, ठीक है, तो आज मेन हमारा मकसद है, ये bill of material को detail में समझने का, कि इसमें क्या-क्या option है, जैसे option आज उन क्या-क्या करेंगे, कि assembly को load कैसे करते हैं, बिल of material बनाएंगे कैसे, इसमें हमारे को assembly के अंदर ballooning करनी पड़ती है, तो वो ballooning कैसे होगी, material कैसे provide करेंगे, अचली जब bill of material बनता है तो उसमें material नहीं आता, तो अगर मुझे material add करना हो, तो वो कैसे करेंगे, मास्क प्रॉपर्टी भी नहीं आती है, जो हमारे पास मास्क निकाल बता है हमने, तो मास्क कैसे add करना है, assembly के अंदर, drafting में, bill of material के अंदर, वो भी चेक करेंगे, property and attribute अगर मुझे कोई अपनी मर्दी से property बनाना चाहते हैं, जैसे हमारा component कास्टिंग का, कोई forging का हो सकता है, हम एक property बना के भी bill of material में assign कर सकते हैं, अब हमने एक बार ये assembly बना ली, assembly बनाने के बाद bill of material भी बना लिया, अब मुझे next assembly में ये same bill of material चाहिए, यानि के same चीजें, जो मैंने यहाँ पर setting की हैं, तो उसके लिए template बना सकता हूँ, bill of material का, वो कैसे बनाएंगे, वो देखेंगे, जब हमारे पास कोई assembly होती है, उसमें कई level होते हैं, तो जैसे हमारे पास ये assembly है, माल लो, तो assembly के बहुत सारे levels है, जिसे assembly के अंदर sub assembly है, उसके अंदर वो पार्ट हैं, कहीं पर मारे पर दो पार्ट हैं, कहीं पर छे पार्ट भी हैं, तो वो सब assembly को इसको हम below material में कैसे दिखा सकते हैं, वो देखेंगे, और एक छोटी सी चीज है कि अगर हम कुछ table template बगएरा बनाते हैं, तो यह देखो, मैं यहाँ पर एक icon आ रहा है, पैलेट के अंदर, आपके शायद नहीं आ रहा होगा, तो यह add कैसे करना है, यहाँ पैलेट, वो सी ज चेक करना चाते हैं, तो property में क्या क्या है हमारे पास, यहाँ पर एक बड़ी अच्छी option और हम करेंगे part selection from build material, कि अगर मैं कसी part को select करता हूँ, तो आगे जाके देखेंगे कि वो build material में हम कैसे select कर सकते हैं, update table को update कैसे करना पड़ेगा हमारे को, वो देखेंगे, अगर कोई part नहीं चाहिए, build material में, तो वो कैसे हटाना है, या कोई add करना है part मुझे, तो वो कैसे करेंगे, वो navigate करेंगे part print table, यह table के अंदर हमारे को, अगर कोई part ढूनना है, इसमें से, बहुत बड़ी assembly हो मालो मरबाद, तो 16 component है, अगर मुझे कोई component ढूनना है, या table के अंदर तो वो कैसे search का सकते है, तो वीडियो थोड़ी सी, शायद लंबी हो सकती है, तो वीडियो को देखने का best तरीका यह है, कि अगर आपके बास कोई assembly है, तो उसको खोल के फिर मेरे साथ बैठो, जैसे जैसे मैं आपके करना हूँ, वैसे बैसे करेंगे, तो बहुत easy भी समय मे अगर आपको यह पार्ट चाहिए, उसके लिए अगर आपको पैक्टिस करने के लिए यह पार्ट चाहिए, तो आप मेरे को mail करो, या मेरे को description आप मेरे ID भी है, मेरे को WhatsApp भी कर सकते हो, आप मेरे को mail करो तो ज्यादा अच्छा में आपको mail कर दूँगा, reply में यह model, और शु अगर शुरू करते हैं, हमने क्या किया हमने यहाँ पर एक new sheet को, ठीक है, तो सबसे पहले हमारे पास blank sheet है, इसमें हमारे पास कुछ भी नहीं है, ठीक है, तो हम शुरू से करे जिए सबसे समझ में आएगा कि पैसे फार्ट को ले के आना है, तो सबसे पहले तो हमारे को assembly को तो यहाँ पर हमारे पास option होती है base view, base view से model ले के आ सकते हैं, यहाँ पर हमारे पास list आ रही है, पूरी की पूरी, जो जो part हमने खोल रखे है, ठीक है, तो इसमें से आप choose कर सकते हो, या फिर अगर हमारे पास तरीका के आउपर, अगर मालू मेरे पास model है, ठीक है, यह मैं बीजा सकते हैं, application के नदर draft हो, ठीक है, तो यह automatically हमारे पास sheet आ जाएगी, तो खाली sheet में सबसे पहले हमारे के चाहिए, पार्ट, यहां base view करीं, यह देखो, यह part मेरा आने लग गया, यहाँ पर, ठीक है, पार्ट हमने आने लग गया, तो मैं जैसे मैं यहाँ पर click करूगा तो जो part हमने select किया, उसका top view आ गया, ठीक है, अगर हमारे को isometric view देखना है, तो isometric view ला सकते हैं, हम क्या करता है, बेस भी लेके, यहां से हम isometric top view की जगा, isometric view कर देंगे, तो यह isometric view आने लग गया, अब यह हमारे को sheet के होगी, हमारी sheet छोटी है, ठीक है, तो यह I कहाँ प जिसमें हमने एक isometric view है, यह sheet number one है, यह part है, तो अगर मैं sheet के उपर double click करता हूँ, तो यह paper size खुल जाता है, मैं इसको कभी भी modify कर सकता हूँ, मैं इसको a zero कर देखा हूँ, तो यह दिपर sheet का size जो है, बड़ा हो गया, ठीक है, तो वीडियो देखें के तो असाथ साथ आपक इसको shade color shade में देखना है, हम इसको बड़ा double click करेंगे, और shading में आकर यहां से fully shaded करो, ठीक है, तो यह हमारा fully shaded हो जाता है, ठीक है, तो अभी देखो मेरे पास यहां पर यह view आ गया, ठीक है, और अगर हमारे को इसके part देखने हैं, तो यहां family में जाएंगे, तो यहां तो य ठीक है, ठीक है, अब हमारा मकसद है below material बनाने का, तो बहुत असान है, बहुत ही असान है, यहां पर पार्ट लिस्ट के उपर, ठीक है, यह assembly select होना ही चाहिए, ठीक है, यह assembly select है, इसको part list पर click करेंगे, यह not copy part list, actually हमने न, इसके sheet number one में part list already बना रखी है, ठीक है, तो इस वज़े से वह हमारे को बोलगा है, कि यह part list में बना लेंगे, तो इस part list को अगर मैं करको delete, देखो गया हो गई, अब दोबारा से part list बनाएंगे, अब देखो sheet one में भी गया हो गई हो, ठीक है, तो कोई बात नी चल क्लिक करेंगे, तो यह देखो part list automatically आगे, अभी by default देखो यहां के भी part list आगे, ठीक है, पार्ट लिस्ट में आ क्या रहा है, तीन चीज़े आ रही है, basically, part का number, name and quantity, ठीक है, तीन चीज़े आ रही है, तो सबसे important चीज़ तो यह होती है, कि इस table को selection कैसे करनी है, इसमें अग क्लिक करेंगे, तो यह select होने लग जाती है, अगर आपको कोई particular चीज़ select करनी है, तो select कर सकते हैं, अगर हमारे को पूरा column select करना है, तो बड़ा असान तरीका है, इस पर click करो किसी पर भी, यहां पर right click करो, selection में जाएंगे column, तो वो पूरा column select हो जाए, अगर मैं किसी click करके right click करके selection में जाएंगा, row, तो यह particular row select होगी, ठीक है, अब मालनों मुझे यहां पर एक column और चाहिए, part list में, तो मैं क्या करूँगा, इसको select करूँगा, right click करके पहले select column करूँगा, then मैं add करूँगा, column from right, ठीक है, अगर मुझे इस table की कुछ भी setting change करनी है, जैसे font हो गया, यहां बॉक्स के उपर क्लिक करेंगे, edit setting में जाएंगे, और यहां से हम इसका font हो गयरा change कर सकते हैं, आपको ठिकन चाहिए, आपको text की height कितनी ही चाहिए, ठीक है, तो सारा कुछ यहां से font को चाहिए, तो वो select किया जाए, ठीक है, तो हमने क्या करना, इसके उपर इसेटिंग में जाएंगे, और अगर आपको जो भी changes करने ही आपੰ prefix of fix भी दे सकते हैं, यहां पे बहुत सारी चीजे हैं, बॉरडर भी दे सकते हैं, जैसे बॉर्टर है, ठीक है, तो बॉर्टर दे सकते हैं, आपको बॉर्टर देना हो, कौने कलर में देना है, उसरा है तो मैं इसकी develop कर सकता हूं यहां पर में पास आटो बैलूनिंग की origin को क्विश्ए हैं आपको करना घ leaned आपको सिर्फ पृटलिस्ट पर क्लिक करना और क्री कर देगा आप इनको करके अपने हिसाब से जहाँ में मटें रखने का हूँ गई जरी हाई तो रखना बहुत असान है इसको यह अलाइन हो ठीक है ताकि देखने में अच्छा लगे वाक्ति प्रफीग लग रहा है यह टेबल हमारा जो है क्रियेट हो जब हम टेबल कोई भी बनाते हैं यह अमनलो टेबल है सेटिंग में गए हम और यहां पर देखने हमारे पास एक ऑप्शन होती है बहुत बढ़ी है कि टेक्स हाइड चेंज कर सकते हैं हम कहीं और टेबल जैसे में यह टेबल बना हुआ है तो मैं इससे इनहेरेट भी कर सकता हूं प्रॉपटी प्रॉपटी यहां पर प्रॉपटी यहां पर प्रॉपटी आएड नहीं है तो जो भी आएड करना है उसके लिए करो पहले एक स्लेक्ट करो का फॉर Ooh Sorry कोनाओ स्लेक्र यहां पर यहांपर क्लिक करो राइट क्लिक यहां पर सलेक्ट कौलं यह मने कौलमपूदा स्लेकर dry lock करने के बाद यहां जाओ इसकी सेटिंग्स के इस हैं सेटिंग में जाएंगे इस यह महाँ पाद एक कॉलम का option extra पहले यह नहीं था पहले common तक था अब कॉलम भी आ गया है कॉलम में हमें क्या करना है हमें एक attribute add करना है कौन सा attribute add करना है मैंने का जी मुझे मालोग material add करना है ठीक है तो यहाँ पर material की option है तो यह material preferred आगे अभी आपर कोई नजर नहीं आ रहा हमारे को material उसका कारण के इस assembly को यह जो below material है इसको update करना पड़ता है अभी भी नहीं आया रहे हो क्यों नहीं आया उसका कारण यह है कि हमने किसी को material assign ही नहीं किया हुआ है हमने क्या करना है मॉडलिंग में जाना है किसी को भी डबल क्लिक करेंगे पार्ट को तो वो जो है एक्टिव हो जाता है बाकी के disable है यह वह एक्टिव हो तो हम क्या करेंगे टूल में जाके यहां से material assign material करते हैं तो कोई भी आप material दे सकते हैं जिसे में इसको ब्राव देता हूँ पार्ट सेलेक्ट कर लो कि अप्लाई कि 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 किसी और को एक्टिव कर लेते हैं डबल क्लिक करो तो एक्टिव हो जाता हूँ तो फिल से जाएंगे टूल में असाइन मेटीडियल और इसको सेलेक्ट कर दो जो भी आप मेटीडियल देना है तो एक चीज और साथ में कर देते हैं जब भी हमारा पास कोई पार्ट एक्टिव है तो अगर मैं उसकी प्रपरटी देखू हूँ तो प्रपरटी में यहां पर बेट आता है तो यहां पर अपडेट डाटा सेव कर देना है और इसको रीकर्फेश कर देकां तो यहां पे इसका मास आने लग जाए है तो जो भी पार्ट है उसको जब तक आप यह नहीं करोगे तब तक वहां पे मास नहीं आएगा हमारे को ड्राफ्टिंग जाते हैं ड्राफ्टिंग में दुबारा वाफिस आ गए इस टेबल को आटोमेटिकली अपडेट होना यह हुए हो सकता हमने यहीं गलक ले लियो तुबारा से लिए लिए राइट क्लिक पहले सेलेट करो कॉलम को देन सेटिंग में जाओ कॉलम के अंदर हमारे को मैटीरियल चाहिए यह मैटीरियल अच्छली पहले असाइं नहीं था इसलिए आनी जाता तो जिसका भी हमने material असाइन किया वह आ गया अभी बिल्लोग मेटियल की एक और बड़ी अच्छी खासित है जो हमने अभी तक किसी को नहीं बताई अभी देखो जिस वे में यहां पड़े हुए उसी वे में हमारे को यहां पर नजर आएंगे यह मैंने एक आप एक क्पारा रहता है इसको गुग ऐसम्स वे में यहां पर हमारे को नजर आ रहे है वहीं एबढ़ी क्या वतला हैंस टोपिर से हम वहीं काम करेंए कि पर आवन बनाते हैं राइट में कि इस से कॉलम को सेलेक्ट कर लेते हैं और उसके बाद सेट पूरा कॉलम सेलेक्ट होने के बाद सेटिंग में जाना है ठीक है और यहां से हम इसको यहां पर मास आ रहा है तो यहां से हम मास ले सकते हैं जिसको मेडियल को हम दे रखा है जिसको एक्टिव कर रखा है जिसको अ मुझे खुद की कोई प्रॉपर्टी एड़ करनी है तो क्या करेंगे मॉडलिंग में आएंगे कोई भी पार्ट जिसके आपको अट्रिबूट देना है माल लो यह है तो इसको पहले डवल क्लिक कर लेते हैं एक्टेव हो गया यह हमारा पार्ट और इसकी प्रॉपर्टी में जाएंगे तो यहां पर ऑप्शन आती है अट्रिबूट ठीक है कई पर यहां से यह चेंज होता है बक एडिट होता है उनम पर मैंने है उसको नहीं कि सब्सक्राइद केंजाना है हमों ने बना दिया Construction तो यह इसको हम कर देते हैं एक्षिंग एक्षिंग डालेंगे वेल्यू के डालेंगे एक्षिंग करना चाहते हैं इसको ओके करेंगे तो देख वहाँ पर एक्षिंग नाम से बन गया है तो यह जिसकी वेल्यू है फूर्ज तो यह चीज हमारे को सिर्फ एक मेनी यह सब में करनी पड़ेगी जिस जिस मेटीरियल को आप चेंज करना चाहते हो तो इसकी प्रॉपर्टी में जाके हमारे को सब में एट्रिबूट बनाना पड़ेगा ठीक है तो हम यहां पे टाइटल डालेते हैं, अक्शन और सेम होना चाहिए, अगर सेम नहीं होगा तो वह सब में नी आएगा. को को 스톡 negligee को बडिक बार को आंपको कॉस्ट एड करनी होती है कई अगल आपको कोई डीक देंस्ट्ट करनी होती है कही वरिया करो और छीज भी एड करनी हो सकती है जो आ पको क्यों ही जो परकी लोग काम करते हैं नो को शुच हो रहा है कि इसको कर दिया और ओके वापस अपनी assembly को active कर लेते हैं और फिर से आते हैं application में draft ठीक है तो यह देखो यहां पे हम add कर सकते हैं अपना attribute कैसे जैसे पहले किया था कॉलम सेलेक्ट किया राइड में insert किया फिर से कॉलम सेलेक्ट किया सेटिंग में गई यहां पर हमारी जो हमने बनाई है type action ठीक है जो भी हम बनाएंगे वह यहां पर आ रहे हैं जिस जो भी हमने लिखा उस के अंदर जिस पार्ट के भी अंदर है वह वाला हमारे को नजर आने लग जाए है, ठीक है, तो यह हमारे को clear हो गया है, एक और चीज़ इसमें बहुत important है, जो हम आज समझना चाह रहे हैं, वह यह है कि level कैसे maintain होगा, जैसे assembly के अंदर सब assembly है, ठीक है, बट हमारे को यहाँ पे सारे कठे नजर आ रहे हैं, हमारे को यहां से भी जा सकते हैं, जो भी मैं कर रहा हूँ, वह हम यहाँ से भी जा सकते हैं, यह part list से इसके उपर right click करेंगे, यहां पर added level आ रहा है, इसके उपर right click करेंगे, तो यहां पर भी level है, इस वक्त हमारे को पास option क्या है यह पार्ट लिस्ट खोलता हूं तो नजराएगा देखो यह सारे पार्ट नजराएगा अगर मैं इसको खोल के दिखाऊं तो यह भी selected है क्यों क्यों क्योंकि यहां पर option selected master model अगर मैं इसको बंद कर देता हूं तो यह असेंबली भी नजराने लगे वाली में वाली तो यह कैंज कुछ नजरा रहा है में वाली उसके पार्ट पार्ट के का नाम है हमारे को सिर्फ लेवल चाहिए हम यहां पर सिर्फ लेवल उनली कर देंगे तो हमारे को सिर्फ लेवल नजर आने लग जाएंगे हमारे को असेंबलियों के नाम हमारे बिल्लोप मेटीरल में नहीं नजर आएंगे समझाई भाद? और अगर मैं यह लेवल हटा दूँ तो यह यह लेवल onlay तो यह जो है अंदनर वाले जो बंद गाले कई अगर मैं यह लेक्ämिक करता हूं है कि हमारे को सिरफ ऋप लेवल के निज Filipino के नहीं है हमारे को इसको भी स्छ गोड़े आपना प्रया सार्में तॉप लेवल के हमारे को चाहिए इसमें एक बड़ी ऐची चीज होती है कि हम जो हमारे को चाहिए ना हम उसको सेलेट कर सकते हैं जैसे मैं कंट्रोल दबाके जिस जिसके उपर क्लिक करता जांगा सिरफ वो वो लिस्ट भी हम देख सकते हैं अगर मोझे कँग एड़ करना तो आड़ कर सकते हैं अगर मरे को कोई छोड़ना है तो चोड़ना है तो अएप एक तो तरीका लेवल के थू ए एक तरीका क्या है हम आद्वा आठेम कंट्रोल दबाकर जिस के उपर भी क्लिक औरल गे वो चीजह है स्लेक्ट अनली है ठीक है यहां से टॉप लेवल देखना है आपको मास्टर मॉडल देखना है ठीक है मास्टर मॉडल तो मुझे देखना नहीं है मुझे देखने है टॉप लेवल ओनली तो यह टॉप लेवल ओनली आ जाएंगे ठीक है और अगर मुझे लेवल ओनली देखने है तो यह लेवल तो देखो इसने इसको छोड़ दिया और उसके अंदर वाले जो हैं उनको सेलेक्ट कर लिया सबसे बढ़िया यही है इसको ओके कर देगे तो यह हमारा सैटिंग आजएगा एक और बहुत अच्छी चीज है असेंबली के अंदर जो हमारे को बहुत ज्यादा जुरुत पड़ती है कि हमारे को देखना है यह वाला पार्ट यहां पर राइट क्लिक करो शोओ अनली कर देंगे तो सिरफ वही वाला पार्ट नजर आने लग जाएगा है की ठीक है बैट इसको शोओ सारी को सेंबली चाहिए हमें सारी ने जराने लग जाएगी अब यह आप्शन तो एक सिंपल ऑप्शन जो न्गली सब को पता होता है इसमें और बहुत अच्छी सीज़ अ कि मान लो मैंने यह पार्ट है मेरा ठीक है अब मेरे को देखना है य तो मुझे टेवल में देखना यह कहां पर है, ठीक है हमने यह से कोल रखता है, यह जैसे मर्जी हो, यहां पर right click करो, यहां पर option होती है navigate to part list row, इस पर click करेंगे तो यह हमारे को दिखाने लग जाएगा, कि part list के अंदर वो part कहां पर है, ठीक है, और same इसका उल्टा भी है, कि अगर मैंने यहां पर कुछ select कर रखा है, यह वली row पर select कर लेते हैं, यह select row कर रखी है, यहां पर navigate करूँगा, तो यहां पर उल्टा भी है, navigate call out करेंगे, तो यह हमारे को दिखाने लग जाएगा भी, यह part कहां पर है, ठीक है, मैंने एक row select किया, row select की, ठीक है, तो अगर मै इसका call out देखना है, तो मुझे call out ना जाना है, ठीक है, कि इसका number कहां पर है, ठीक है, इसका number कहां पर है, ठीक है, ठीक है, बहुत बढ़ी असामरी होती है, तो घूनना मुश्किल हो जाता है, इसमें एक और option भी है, अगर मैं यहां पर right click करके, दुबारा selection में जाओं, त तो मैंने एक row select की, और मैंने इसको पुरी row को select कर दिया, तो दुबारा selection में जाओं, और ग्लिक करूँगा, तो वो वह वाला component हमारे को select कर देगा, तो वह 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 नाम पता होता है, पर हमारे को यह नहीं पता, assembly में वह कहां पर है, तो वह चीज़ कर सकते हैं, ठीक है, अब मुझे क्या करना problem क्या है, कि जब मैं next को यह assembly बनाना हुआ, तो फिर से मुझे यह सारा कुछ जो है, बनाना पड़ेगा, यही सारी setting को बनाना करनी पड़ेगी, तो उसका भी हल ही यह है, कि इस table को select करो, right click करो, और save as template कर दो, ठीक है, और template ध्यान दख लेना है, कहां पर पड़ा होता है, यह हमारा, C के अंदर program file, Siemens, NX10, UGI, table file, ठीक है, तो हमारे को यहीं पर save करना है, यह पार्ट, अधरवाई है, हमारे को यह बाद में ढूनने में मिश्कुल हो जाएगी, तो मैंने जैसे एक cam1 underscore में रख़ा है, तो इसको में लिए देता हूँ, cam underscore build of material, ठीक है, तो इसको OK कर देंगे, अब मुझे next time जब मैं कोई assembly बनाऊँगा, हम कोई assembly खोल के देखते है, let's try, के मेरे पाख यहाँ पे, history में पढ़ी आएक assembly, ठीक है, यहाँ पे अल्रड़ी बनी हुई है, कोई बात नहीं हम इसको delete कर देते है, अब मुझे वही वाला चाहिए, बिलोव में टीजर, तो जब मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा, पार्ट लिस्ट के अंदर, तो यह वही वाला टेबल आ गया, बट अकर मैं यहाँ से खोल लूँ, क्योंकि मैंने यहाँ पे add कर रखा है, अच्छा यहाँ पे टेब कैसे add होगा, यहाँ मीनू में जाएंगे, मीनू के, फाइल में जाएंगे, सौरी, फाइल में हम जाएंगे, preferences, palettes, तो यहाँ पे palettes आ रहे हैं, हमारे को open करके, browse करना है, यह table वाला फोल्डर, तो यह जहाँ पे जितने भी table होंगे, इसको ok कर देंगे, मेरे अलड़ी है, इसलिए मैंने ok नहीं किया, वह यहाँ पे आ जाएगे, ठीक है, इसका फाइदा क्या होगा, इसको तो यहीं fresh कर देता हूँ, तो जितने भी हमने बनाए है, जो भी हमने बनाया, cam वाला, वो भी यहाँ पे हमारे को नजरा रहे है, यह cam 1 है, यह cam below material है, तो मैं क्या करता हूँ, यह वाले below material को delete कर देता हूँ, और यहाँ से cam below material है, तो यह देखो, वो सारी properties जो है, यहाँ पे बनी वही आप, ना हमारे को मास बनाना पड़ा, ना हमारे को action बनाना पड़ा, ना मुझे हर बार column add करने पड़े, ना मुझे हर बार row add करनी पड़ी, तो यह बहुत बढ़िया तरीके से, राम से हमारे पास कई बरी क्या होता है, जब आप यह table save करने की कोशिश करोंगे ना template में, तो जो हमारा folder है, जैसी यह folder है, तो यह आपको permission नहीं देगा, C के अंदर कुछ भी save करने की, तो इसको right click करके property में जाना है, और यहाँ पे security में जाके इसको full control दे रहा है, ठीक है, तो तब ही हम इस पाइल के अंदर कुछ save करने के इस folder के अंदर, अगर हम इस folder के अंदर save नहीं कर पाएंगे, तो यहाँ पर नजर नहीं आएगा, यहाँ नजर नहीं आएगा, तो हम ड्रैट कैसे करेंगे, तो इसलिए वहाँ पर नजर आना बहुत ज़र होगी है, ठीक है, तो यह हमारे assembly म अभी हमने क्या क्या देख लिया, हमने load कैसे करते हैं, below material भी देख लिया, balloon कैसे करते हैं, material कैसे add करते हैं, math property कैसे add करते हैं, property भी हमने बना के देख लिया, template भी हमने save करके देख लिया, assembly level भी हमने देख लिये, palette भी हमने बनाना सीख लिया, order कैसे change करना है, अभी जैसे य जाएंगे इसकी तो यहां से हम यह देखो यह इसका वर्फ लोग अपड़ अपवर्ड यहां से डाउनवर्ड कर देंगे अगर हमारे को इसमें जो भी चेंजिस करने है ना वो हमारे यहां प्रेफरेंसिस में भी हो सकते हैं टाबर, फ्रेफरेंसिस में जाएंगे डॉर्फिन के डॉर्फिन में जाएंगे यहां पे सर्च मालेंगे टेबल е फीर हीं एंटर करेंगे है यह त्यों का टेवल आपको कों सा चーई यह कॉल्प वाला चाहिए बेंदेंटे में सफिक्स में इस तेबल के अंदर मुझे पार्ट लिस्ट है पार्ट लिस्ट में हमारे पास यह जो बैलून बने यह बैलून को हम राउंड बॉक्स में कर सकते हैं अब आपको call out में यह text लिखना है part name लिखना है क्या लिखना है जो add करदेंगे वह यह चीज इस quality के अंदर add लग जाएगे इसको update करना पड़ेगा इसको भी add update करना पड़ेगा update part list right click करके update part list करेंगे तो यह update हो जाएगे बनाने से पहले हमारे को खरना चाहिए था इसको भी रिफ्रेश कर देते हैं अब यह पॉलर जो है आटमेटिकली आ रखे इसलिए दुवारा चेंज नहीं हुए तो अगर हम यह सब कुछ पहले कर देंगे ना अगर इसकी सेटिंग में जाके अगर मैं पहले चेंज कर देता हूं और स्वारी सेटिंग में जाना था हमारे को प्रापरटी में निग कर दो है दो जो है वो है कि दिन में जाकर क्या चाहिए कि चाहिए ऐसे ये अब वड़ चाहिए डाउनवर्ड चाहिए सॉर्टिंग कर सकते हैं बहुत सारी अपशन ही यह यहां पर हैडर कंच यह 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 दो ऊपर से लिस्ट बन दे हैं अगर मैं यहां पर सेटिंग में जाओं कि यह सेलेक्शन है पॉर्मेट अमरे को बिलोव वाला चाहिए जो अलाइन नहीं जो बॉक्स बना हुआ रहा है वह कहां पर चाहिए किस पॉर्मेल में चाहिए तो जहां क्लिप करते हैं कि वहां आ जाएगा अगर जब मैं माउस से हिलाता हूं यह वाला कॉर्मेल यह वह है पकड़ा यहां से देखो अब हाथ मेरे यह वह प्रॉप अगर तो अपडेट भी हमारे को समझ में आ गया पार्ट लिस्ट में कैसे समझ में आ गया प्रॉप बहुत बढ़िया पॉइंट्स हैं यह बहुत ज़्यादा जुरुरत प्रतियन के डिली रूटीन में जो भी लोग असेंबलियों के काम करते हैं बड़ी बड़ी तो उनक इतने भी लोग वीडियो देख रहे हैं अब को जो भी एन्नेक्स सीखना चाते हैं सबके साथ वीडियो शेयर कर ली है तक ही जाए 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 लोगों को एन्नेक्स सीखा रहे हैं